Brought to you by ITC Sunrise मसाले, स्वाद बिहार का।
देश को खंडित और विखंडित करने का कोई एजेंडा यदि लागू कर रहा है इस देश में, कि सिख जो है प्रताड़ित है, आप ये बताइए कि कौन सा सिख? 84 में दंगा किया कांग्रेस ने, उसके बाद सारे सिख सिख तो इस यहाँ का पार्ट है ना, जो हिंदू धर्म का जितना, हिंदुओं का जितना ये देश है उतना सिखों का है, उतना बुद्धियों का है, उतना जैनियों का है। वो बाहर से तो कोई आए नहीं, सब तो यहीं के हैं। मुसलमान के बारे में भले आप कह सकते हैं कि वो बाहर से आए, कि कश्मीर अलग देश हो जाए, खालिस्तान अलग देश हो जाए, और इस तरह का एजेंडा जो लोग चला रहे हैं उसके साथ राहुल गांधी नजर आ रहे हैं, वही अमेरिका में बात कर रहे हैं।
राहुल गांधी ने जो बयान दिया है उस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं बीजेपी नेता निशिकांत दुबे। सर, राहुल गांधी अमेरिका में है इस वक्त और अलग अलग तरीके के बयान दे रहे हैं। वो आ, कभी बीजेपी को, कभी आरएसएस को, इसके अलावा प्रधानमंत्री के ऊपर भी हमले कर रहे हैं, संविधान पर भी हमले उनकी तरफ से किए जा रहे हैं।
देखिए, आज जो सबसे बड़ा काम किया है, आज सुबह जो मैंने ट्वीट किया है, मेरा व्यक्तिगत मानना है कि राहुल गांधी दूसरे गोर्बाचोव हैं। जिस तरह से गोर्बाचोव कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव होके, सोवियत संघ का राष्ट्रपति होके उन्होंने रूस को खंडित विखंडित कर दिया, और इतना ही नहीं, जिस तरह की आज लड़ाई चल रही है, यूक्रेन की लड़ाई, रूस की लड़ाई चल रही है, उसके जन्मदाता गोर्बाचोव है। सिविल वॉर राहुल गांधी वही करना चाहते हैं। इसके पहले राहुल गांधी जो जो बयान देते थे वो एक सांसद के नाते देते थे, कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष के नाते देते थे। आज वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठे हुए हैं, उनको किससे मिलना है, क्या बात करनी है, कोई अता पता नहीं है। इस देश की विदेश नीति ऐसी रही कि राहुल गांधी के पिताजी राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे तब, और नरसिम्हा राव जब प्रधानमंत्री थे कांग्रेस के तब, कई एक ऐसे मौके आए जबकि अटल बिहारी वाजपेयी को डेलीगेशन का हेड बनाकर भेजा गया और मंत्री उसके नीचे रहे। हम देश में जितनी भी लड़ाई करते रहे पॉलिटिकल, बाहर जाकर हम हमेशा देश के बारे में अच्छा ही बताते रहे। आज उनका एजेंडा बड़ा क्लियर है। आज जो मैंने ट्वीट किया, जहां से मैंने शुरू किया था, उनका एक फोटो इल्हान उमर के साथ जो है वायरल हुआ है। Ilhan Omar Congress party, Congress में है, मतलब डेमोक्रेटिक पार्टी की हैं, कांग्रेस की सदस्य हैं। जब हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने वहां के कांग्रेस को संबोधित किया था तो उसका उन्होंने बैकआउट किया था।
उन्होंने 2022 में पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का दौरा किया था। वहाँ का जो पार्लियामेंट है या, या वहाँ का जो पॉलिटिकल एक्टिविटी हमारी तरह नहीं है कि हमारे सांसद क्या कर रहे हैं, हमारे एमएलए क्या कर रहे हैं। यदि सांसद और एमएलए वहाँ के सीनेटर या कांग्रेस के सदस्य किसी विदेश दौरे पर जाते हैं या किसी कार्यक्रम में जाते हैं तो उनको डिक्लेयर करना पड़ता है कि किसने आपको फंड किया। उन्होंने खुद डिक्लेयर किया कि पाकिस्तान सरकार ने उसको स्पॉन्सर किया था और पाकिस्तान सरकार के पूरे पैसे खर्चे पर वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर गई और वो मुस्लिम परस्त राजनीति करके अमेरिका में दो ही चीज कह रही हैं कि ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के साथ साथ जो है, जो हमारे साथ कश्मीर है, ये कश्मीर पाकिस्तान में चला जाए यानी तो कश्मीर एक अलग देश हो जाए। दूसरा उनका एजेंडा है जो कि निज्जर का जब मर्डर हुआ था, अब किसी देश के नागरिक को किसने कहाँ मारा, उन्होंने ब्लेम किया कि भारत सरकार ने मारा। हमको मारने से क्या मतलब है, हम क्यों दूसरे देश के नागरिक के बारे में कुछ करने के लिए जाएँगे। और उसमें उन्होंने पन्नू, जो सिख फॉर जस्टिस का एक कैंपेन करता है, जो अलग खालिस्तान देश की मांग करता है, उसके समर्थन में उन्होंने जो है लॉबी की अमेरिका में। उनकी मुलाकात भी राहुल गांधी की और आज सिख फॉर जस्टिस का जो है एक स्टेटमेंट आ गया कि सिख जो है प्रताड़ित है।
लेटर भी
आप ये बताइए कि कौन सा सिख 84 में दंगा किया कांग्रेस ने, उसके बाद सारे सिख, सिख तो इस यहाँ का पार्ट है ना, जो हिंदू धर्म का जितना, हिंदुओं का जितना ये देश है उतना ही सिखों का है, उतना बुद्धियों का है, उतना जैनियों का है। वो बाहर से तो कोई आए नहीं, सब तो यहीं के हैं। मुसलमान के बारे में भले आप कह सकते हैं कि वो बाहर से आए, गजनी आया, गोरी आया, मोहम्मद आया, मुगल आया, लेकिन आप सिख के बारे में ऐसा नहीं कह सकते, बुद्ध के बारे में, बौद्ध के बारे में नहीं कह सकते, जैन के बारे में नहीं कह सकते। तो साफ साफ एजेंडा यह है कि मैंने जब गोरबाचोव की बात कही कि कश्मीर अलग देश हो जाए, खालिस्तान अलग देश हो जाए, और इस तरह का एजेंडा जो लोग चला रहे हैं उसके साथ राहुल गांधी नजर आ रहे हैं, वही अमेरिका में बात कर रहे हैं। अब रहा आरक्षण का सवाल, अभी उनका जो बड़ा बयान आया और आज अभी माननीय गृह मंत्री जी ने भी ट्वीट किया है इसको। आप ये समझें कि संतावन अंठावन में कालेलकर कमेटी बनी, उसके पहले जब शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को Reservation देने की बात आई तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में नेहरू ने इसका विरोध किया। अंबेडकर जी के दबाव में यह बंद हो गया, लेकिन यह कहा गया कि यह 10 साल तक के लिए होगा, 10 साल के बाद रिव्यू करेंगे। प्रत्येक 10 साल के बाद आपको Reservation बढ़ाना पड़ता है। ओबीसी का Reservation की बात आई, कालेलकर कमेटी बनी, कालेलकर कमेटी लागू नहीं हुई। उन्नीस सौ इकसठ में नेहरू जी ने सभी मुख्यमंत्रियों को चिट्ठी लिखा कि आरक्षण नहीं होना चाहिए, नहीं हुआ। दरोगा राय चीफ मिनिस्टर बने, जिन्होंने आरक्षण लागू करने का कोशिश किया, कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर थे, उनको रातों रात हटा दिया सड़सठ अड़सठ में।
उसके बाद जनता पार्टी की सरकार बनी, मंडल कमीशन हुआ, मंडल कमीशन की रिपोर्ट उन्नीस सौ अस्सी में जब ये प्रधानमंत्री थी लागू हो गया। उसको इंप्लीमेंट उन्होंने कभी नहीं किया। इंप्लीमेंट तब किया जब कांग्रेस की शासन चला गया, नब्बे इक्यानवे में हुआ। उसमें भी जो बयान है उनका पार्लियामेंट में on the floor of the house Rajiv Gandhi ने लीडर ऑफ the opposition के नाते कहा कहा कि ये देश का बड़ा काला दिन है, दुर्भाग्यपूर्ण दिन है, Reservation नहीं होना चाहिए। उन्नीस सौ बावन से लेके 1990 तक जब तक कि मंडल कमीशन इंप्लीमेंट नहीं हुआ तब तक कांग्रेस का मैनिफेस्टो आरक्षण का विरोध करता रहा। आज आरक्षण के बारे में उनके मुंह से सही शब्द निकल गया। जो उनके मन में था वो अमेरिका में उन्होंने कहा कि एक समय ऐसा आएगा कि हम रिव्यू करेंगे कि शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, ओबीसी को Reservation मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। एक पिछड़ा प्रधानमंत्री बन गया है तो उसके लिए आप समझिए कि कितनी असभ्य की एम्पैथी है, सिंपैथी है, इस तरह की बातें वो अमेरिका में कर रहे हैं। एक साइकोलॉजिकल जो है थेरेपी की आवश्यकता है प्रधानमंत्री जी को, ये बातें कर रहे हैं। अब Reservation यहाँ का मौलिक अधिकार है और यदि राजीव राहुल गांधी जी बहुत मजबूत आदमी है तो यहाँ देश में जो है वो schedule caste, schedule tribe, OBC पूछते हैं, पत्रकार को पूछते हैं कि कौन है schedule caste, schedule tribe, OBC, बताइए। बिजनेसमैन कौन है? जो ब्यूटी कॉन्टेस्ट होता है उसमें महिलाओं को पूछना चाहिए कि कौन schedule caste, schedule tribe, OBC की है। लेकिन जिस लोगों के बीच में वो संबोधन कर रहे हैं, अमेरिका में, लंदन में बाहर जाते हैं, कभी उन्होंने पूछा है कि कौन इस कमरे में बैठा हुआ शेड्यूल कास्ट आदमी है, शेड्यूल ट्राइब आदमी है, ओबीसी आदमी है? मैक्सिमम आदमी शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी नहीं होगा जो अमेरिका में रह रहा है। मैक्सिमम 90-95% लोग जो है यहाँ के ब्रेन गए हैं, जो कि Reservation से उनको लगता है कि उनकी आवश्यकता यहाँ ज्यादा महसूस नहीं होती है तो वो अमेरिका चले जाते हैं, वो ब्रिटेन चले जाते हैं। आप वहां आकर भारत विरोध की बातें करते हो। दूसरा सवाल यह है कि आप ओबीसी को भड़काने का प्रयास करते हो। 60% Reservation लागू हो चुका है। यदि आप सारा Reservation लागू कर दोगे तो जो आर्टिकल 14, 15, 21, 25, 26 राइट ऑफ इक्वलिटी की बात करते हो, सबको समान अधिकार की बात करते हो, तो कहीं ना कहीं जो ब्रेन ड्रेन है उसको क्या करना चाहते हो कि अमेरिका भाग जाए और इसी तरह से आप हंगामा करते रहो। तो एक तरफ वो पन्नू को बढ़ा भड़का रहे हैं, एक तरफ वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के Ilhan Omar जैसे लोगों के साथ मिलकर भड़का रहे हैं, एक तरफ ओबीसी को भड़का रहे हैं, एक तरफ वो एक पिछड़ा प्रधानमंत्री है, मजबूत प्रधानमंत्री है, तो उसके प्रति एम्पैथी और सिंपैथी की बात कर रहे हैं, आरक्षण को समाप्त करने की बात कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें ये कहती हैं कि देश को खंडित और विखंडित करने का कोई एजेंडा यदि लागू कर रहा है इस देश में तो वो राहुल गांधी है। और मुझे लगता है आने वाला भविष्य बताएगा 10-20 साल के बाद कि वो सचमुच का जो है गोरबाचोव है, भारत का यदि कोई गोरबाचोव है तो उसका नाम राहुल गांधी।
राहुल गांधी ने चीन।